हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही tasty और यम्मी नाश्ते की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये ऐसा नाश्ता है जिसको आप रोज़ बनाकर खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। तो आज हम इसको बनाने जा रहे हैं एक कप चावल से। तो आप इसके लिए किसी भी तरह के चावल ले सकते हैं, कोई ब्रांडेड चावल लेने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए मैंने एक कप चावल लिए हैं और आधा कप चने की दाल ले ली है। तो इसी तरह का आपको मेज़रमेंट रखना है, एक कप चावल के लिए आधा कप चने की दाल। तो चलिए सबसे पहले हम इनको भिगो देते हैं। तो हम इनको रात भर के लिए भिगो कर भी रख सकते हैं या चार से पाँच घंटे के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं। अगर आपको सुबह जल्दी बनाना हो तो आप इनको रात को ही भिगो कर रख दीजिएगा और सुबह ये अच्छे से फूल भी जाएगा। और इस तरह से मैंने इसको दो से तीन बार पानी से धुल लिया है। मैंने इसको चार से पाँच घंटे के लिए भिगोया था और ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। तो चावल तो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, इनको फूलने में लगभग एक से डेढ़ घंटा ही लगता है, लेकिन चने की दाल थोड़ी देर से फूलती है, इसलिए मैंने इसको चार से पाँच घंटे के लिए भिगोया था। अब बिना पानी के ही हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे और चटपटे स्वाद के लिए इसमें चार से पाँच हरी मिर्च डाल देंगे। इसमें हम पानी का अभी बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। और पीसते समय मुझे थोड़ा सा ये टाइट लगा था, पीसने में परेशानी हो रही थी, तो इसमें मैंने बहुत थोड़ा सा पानी डाला है। इसी तरह से मैंने इसका एक गाढ़ा घोल सा बनाकर तैयार कर लिया है और मैं अभी आपको मिक्स करके दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल इस तरह का, तो बहुत ज़्यादा इसमें आप पानी मत डालिएगा। अब एक चॉपर में एक बड़े साइज़ का टमाटर डाला है और एक बड़े साइज़ का ही मोटा-मोटा काट कर मैंने प्याज डाला है। एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च ले ली है और ये मैंने थोड़ा सा खीरा ले लिया है। तो जो सब्जियां आपको पसंद हों इसके लिए आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस इस तरह से मैंने इसको बारीक सा चॉप कर लिया है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप बारीक बारीक सब्जियों को हाथ से भी काट सकते हैं। और जो हमने घोल बनाकर रखा है ना, उसमें इन सारी सब्जियों को डाल दिया है। बारीक कटा हरा धनिया डाला है और एक चम्मच चाट मसाला डाल दिया है। चाट मसाला की जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप चाहें तो लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच इसमें साबुत जीरा डाला है और थोड़ी सी हींग डाल दी है। इसमें मैंने चने की दाल का इस्तेमाल किया है तो इसलिए हींग ज़रूर से डालिएगा, जिससे ये नाश्ता आपको पचने में बहुत ही आरामदायक होगा और कोई भी बदहजमी नहीं होगी। बारीक कटे हुए करी पत्ता डाल दिए हैं और इसमें स्वादानुसार नमक डाल दिया है।
अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो इसमें पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हैं या आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा मैगी मसाला भी डाल सकते हैं। इस तरह से अब हम इसको घोल लेते हैं और हम इसमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि सब्जियां डालने से ये थोड़ा सा पतला भी हो गया है। और थोड़ी देर के लिए इसको हम फेंट लेते हैं, लगभग दो मिनट ही फेंटना है, बहुत ज़्यादा देर तक हम इसको नहीं फेंटेंगे। अब गैस की तरफ चलते हैं, जिसमें मैंने कढ़ाई रखी है और एक से दो चम्मच इसमें तेल डाल दिया है। थोड़ा सा इसमें जीरा डालेंगे और इसमें थोड़े से मूंगफली के दाने डाल दिए हैं, दो साबुत लाल मिर्च डाल दी हैं और बस अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं कुछ सेकंड के लिए, जब तक कि मूंगफली के दाने थोड़े से क्रैक ना हो जाएं। और ये देखिए चटक गए हैं। तो अब हम इसमें थोड़े से करी पत्ता डालेंगे और ये मैंने सूखा नारियल ले लिया है जिसके इस तरह से पतले पतले टुकड़े काट लिए हैं। तो जब मूंगफली चटक जाए उसके बाद ही हम इस तरह से नारियल को काट कर डालेंगे क्योंकि वो बहुत ही जल्दी जलने लगता है। अब इसमें पाँच से छः लहसुन की कलियां डालेंगे और इसको भी कुछ सेकंड के लिए सौटे कर लेंगे। अब जैसे ही सौटे हो जाएं तो इसमें हम एक बड़े साइज का प्याज डालेंगे जिसको मैंने पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। तो इसको बहुत ज़्यादा बारीक करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसको भी कुछ सेकेंड के लिए थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेते हैं, बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनेंगे। और देखिए इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज का टमाटर और एक चम्मच डालेंगे इसमें काश्मीरी लाल मिर्च। ये मैंने कलर के लिए डाली है, इसमें बिल्कुल भी तीखापन नहीं होता है। और इसमें स्वादानुसार नमक डाल दिया है। अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको ढककर पकाएंगे, जिससे ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। और ये देखिए बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटर भी मैश हो चुके हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसको ठंडा हो जाने देते हैं। और ये देखिए सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से ठंडी हो चुकी हैं। तो अब हम इनको मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, जिससे ये आसानी से पिस जाएगा। और ये देखिए बहुत ही चटपटी मज़ेदार चटनी बनकर तैयार हो चुकी है, जो इस नाश्ते के साथ बहुत ही मज़ेदार लगेगी। और जार में थोड़ी सी चटनी लगी रह गई थी तो उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, जिससे ये चटनी एकदम से परफेक्ट बन गई है।
अब हम एक तड़का पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल गर्म कर लिया है, एक चम्मच सरसों के दाने डाले हैं और दो सूखी लाल मिर्च और थोड़े से करी पत्ता डाल दिए हैं। और जैसे ही ये सारी चीज़ें चटक जाएं तो इस चटनी में हम तड़का लगा देंगे, जिससे ये चटनी और भी टेस्टी और मज़ेदार हो जाएगी। तो चटनी बनकर एकदम से रेडी हो चुकी है और एकदम से परफेक्ट चटनी बनी है। तो चलिए अब हम फिर से गैस की तरफ चलते हैं। तो ये मैंने अप्पम स्टैंड ले लिया है, जिसको मैं oil से अच्छे से चिकना कर लूँगी। तो पहले ही हमें इसमें तेल लगाकर अच्छे से चिकना कर लेना है, उसके बाद हम आगे की तैयारी करेंगे। बस इसको थोड़ा सा चिकना ही करना है। और जो हमने घोल बनाकर रखा था ना, उसमें हम अब आधा पैकेट इनो फ्रूट सॉल्ट डाल देंगे और इसको एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे और हल्के हाथों से पूरे घोल में इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो खाने वाला जो सोडा होता है ना, उसको भी इसमें एक चौथाई चम्मच डाल सकते हैं और उसको एक्टिवेट करने के लिए आप उसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस डालिएगा, जिससे आपका नाश्ता भी बहुत ही अच्छे से फूला फूला बनेगा। और देखिए इस तरह की बिल्कुल आपको कंसिस्टेंसी रखनी है। अब जो अपम स्टैंड है उसके खांचों में लगभग एक से डेढ़ चम्मच तक हम इस घोल को अच्छे से रखते जाएंगे। तो आज हम इस नाश्ते को ना डीप फ्राई करेंगे ना ही शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही कम तेल में हम इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे, या आप यूँ कह लीजिए कि आज हम oil free recipe बनाने वाले हैं। तो इस तरह के नाश्ते को आप रोज़ बनाकर खा सकते हैं, इससे आप बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और दो से तीन मिनट तक इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ढककर रखिएगा। और ये देखिए दो से तीन मिनट में ही ये काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं और ऊपर से ड्राई भी हो चुके हैं। तो इस तरह से बहुत थोड़ा सा तेल लगाकर हम इसको चिकना कर लेंगे, जिससे जब हम इसको दूसरी तरफ से पलटेंगे तो ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाएंगे। और ये देखिए पलटते हुए मैं आपको दिखाती हूँ कि इनके ऊपर कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है और इतना प्यारा सा कलर आया है कि देखते ही खाने का मन कर रहा है। आज मैंने इस रेसिपी में ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल किया है जो आसानी से घर में मिल जाती हैं। आपको ये सोचने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपको बाहर से इसके लिए कुछ मंगाना है। और बस इसको पलटने के बाद दो से तीन मिनट तक फिर से ढककर पका लेंगे। और ये देखिए दूसरी तरफ से भी इनके ऊपर काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है।
तो दोस्तों, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस रेसिपी को शेयर करिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा और हाँ, bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचें। और आप ये मेरा वीडियो किस शहर से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ये भी लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा।
तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से इसी तरह की टेस्टी नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।